कि असलाम अलेकुम फ्रेंड्स मैं हूं जुनेद चलिए आज हम सीखते हैं कि वी ट्रांसफर को हम कैसे यूज करते हैं वी ट्रांसफर एक आंलाइन सर्वेस है जिसके चुरू हम 2GB maximum 2GB डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं अगर 2GB से ज्यादा डेटा ट्रांसफर करनी है तो उसके लिए मंथली पे होता है बारा डालर्स का मंथली पे होता है ठीक है तो फिर हम 20-20 GB डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं इसी तरह जीमेल के अंदर आप मेकजिमम 25 MB डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं ठीक है अगर हमारे पास डेटा है उसकी क्वांटिटी ज्यादा है 2GB के लगबग है तो हम कैसे ट्रांसफर करेंगे उसके लिए यह साफ्टेयर है आलाइन सर्वेस है वीट्रांसफर.com तो यहां पे आएंगे वीट्रांसफ करना है यहां पर आएंगे डेक्स्ट्रा पर मैं सब उसके रहें यह वाली फाइल स्लेट करता हूं तो यहां पर देखेंगे यह 2MB की फाइल है वन फाइल है तो आप 2GB तक डेटा कर सकते हैं इसके अंदर यहां पर उसके बाद है इमेल तो अब जिसको आपको इमेल या डे इमेल एड करते हूं जिसके पास मुझे डेटा सेंड करनी है इसके बाद है यूर इमेल एडेस यहां पर मुझे अपनी इमेल एडेस एड करनी है तो मैंने यहां पर लिख रखी है यहां से कापी कर गए यहां पर पेस्ट कर देता हूं ठीक है उसके बाद जो आपकी फाइ यह ट्रांसफर पर क्लिक करूंगा तो यह मुझे वेरिफिकेशन इमेल मेरी इमेल पर एक वेरिफिकेशन कोड़ सेंड करेगा ठीक है तो चलते हैं इमेल के उपर तो यहां पर इसने मुझे कोड़ सेंड करिया है 46246 46246 462-446 462-462-446 ठीक है फिर वेरिफाय करेंगे जैसे ही वेरिफाय करेंगे तो यह प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो यहां पर 100% कंप्लीट हो गया तो यहां पर लखाव आएगा यू हेव ड़न तीक है तो अगर वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ग्रेस करें थेंक्स फार वाचिंग